जब वो लड़का पैदा हुआ, तो सारे स्पार्टन्स की तरें उसका भी मुआयना किया गया अगर वो बहुत नाटा या कमजोर या अपंग होता तो उसे फना कर दिया जाता पैरों पर खड़ा होना सीखते ही उसे जंग की तैयारी में जोग दिया गया उसे सिखाया गया, ना कभी भागो, ना कभी खुटने टेको उसे ये भी सिखाया गया कि मैदान जंग में स्पाटा के लिए शहीद होना ही सबसे फक्र की बात है स्पाटा के रिवास के मताबिक साथ साल का होते ही उसे अपनी मां से चुदा करके जंग की तैयारी के लिए बेश दिया गया उसे स्पाटा के तीन सो साल पुराने जाबास समाच में डाला गया जहां दुनिया के सबसे बेतरीन सिपाही ढाले जाते थे वतन से महबब लड़के को मजबूर कर देती लड़ने के लिए भूखा रहने के लिए खाना चुराने के लिए और जरूरत पड़े तो कतल करने के लिए उसे बेरहनी से पीटा जाता परताश सीखने के लिए दर्थ सेने के लिए आजमाईश के लिए उसे जंगल में अकेला छोड़ दिया गया ताकि वो अपनी हिम्मत और अखल से कुद्रत के कहर का मुकाबला कर सके जंगल की वो रात उसकी हिम्मत का इम्तहान थी या तो वो एक जाबा स्पाटन की तरे लोटेगा या वहीं मर जाएगा बेरडिये ने उसकी तरफ पढ़ना शुरू किया काले फॉलादी पंजे स्या राज जैसी खाल सुर्क चमकती आंखे जैसे जहन्नुम के शोले तहक रहे हो विशाल भेडिये ने आने वाले शिकार की खुश्बू सुमली थी मगर लड़का बिलकुल खौफसदा नहीं था उसके शरीर में संसनी दोड़ रही थी और फेपड़ों में सर्थ लहर वहाँ दूर सरसराती हवाय पेड़ों को चुका रही थी लड़के के हाथ तंग गए और उसका निशाना अच्योग और वो लड़का जिसे मौत के हवाले कर दिया था वापस लोठाया स्पार्टा की शान बढ़ाने राजा बन कर